Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. आज हम आपके लिए एमपी सब इंजीनियरिंग का पार्ट नंबर फोर डिस्कस करने वाले हैं। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the safe stopping sight distance is determined by. Safe stopping sight distance जो होती है उसको आप मेजर कर सकते हैं बाय कैसे। सबसे पहले आपको एस एस डी जो होती है इसके बारे में पता होना चाहिए कि इसकी डेफिनेशन क्या होती है। तो एस एस डी जो होती है ये होती है लैग डिस्टेंस प्लस जो ब्रेकिंग डिस्टेंस होती है, इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होता है उसको आप एस एस डी के नाम से जानते हैं। यहाँ पर लैग डिस्टेंस जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर लैग डिस्टेंस दी गई है, लैग डिस्टेंस, क्योंकि इसको लेकर एग्जाम में जो है मैं आपसे न्यूमेरिकल पूछा जाएगा तो इसका एक आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए कि भाई लैग डिस्टेंस जो होती है वो क्या होती है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है zero point two seven eight V T. V जो होता है ये वेलोसिटी होती है, यानी कि स्पीड होती है किसी भी व्हीकल की, एंड टी तो सभी को पता है कि ये टाइम होता है। तो ये फॉर्मूला है, आप इसको याद याद रखिए, ये लैग डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है। एंड एस एस डी तो मैंने आपको बता दिया कि भाई combination of lag distance plus braking braking distance. तो यहाँ पे दिया गया है adding lag distance and braking distance. Option B हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, instrument used to compute area of irregular shape marker on paper is known as. Common question है ये। एरिया की जब भी बात आएगी, मैंने आपको बताया कि भाई आपका एरिया कैसा भी हो, इरेगुलर का हो, उबड़ खाबड़ हो, कोई भी हो, अगर आपको एरिया मेजर करना है, कंप्यूट करना है, डिटरमाइन करना है, तो उसके लिए हमारा प्लेनीमीटर ही काम में आता है इंस्ट्रूमेंट। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए भी आंसर बन जाएगा। एक यहाँ पर और इम्पोर्टेंट है पेंटाग्राफ। पेंटाग्राफ ये इंपॉर्टेंट है, दोनों इंपॉर्टेंट है। वैसे इसका तो आंसर मैंने बता दिया। पेंटाग्राफ जो होता है ये किसी भी जो आपके पास मैप होता है उसको आपको छोटा करना है या बड़ा करना है तो उसके लिए आप पेंटाग्राफ का यूज करेंगे। Pantograph is a instrument that is use for enlarging और small the in map. So option यहाँ पर पेंटाग्राफ के लिए एंड बी इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, structural member carrying a compressive load in a trusses is called as, उसको आप क्या बोलते हैं? The structural member carrying a compressive force, यहाँ पे कंप्रेसिव फोर्स या फिर लोड दिया गया है, तो भाई उसको आप किस नाम से जानते हैं? बैटन, लेसिंग, स्ट्रट या फिर ग्यूसेट प्लेट, किस नाम से आप उसको जानते हैं?
सो यहाँ पे आंसर जो रहेगा वो स्ट्रट रहेगा। स्ट्रट हो चाहे हमारे पास कॉलम हो या फिर हमारे पास एक स्टेंशन हो, ये सारे जो होते हैं ये कंप्रेसिव लोड को ही सहन कर सकते हैं, लेकिन टाई जो होती है ये टेंशन मेंबर को सहन कर सकता है। टेंशन लोड जो लगता है उसके लिए टाई मेंबर ही यूज होता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, the ring and bowl test is use to determine the dash of the bitumen. Ring and bowl test जो होता है उसको आप यूज करते हैं ताकि वो पता लगा सके dash of the bitumen, specific gravity, flash point या फिर विस्कोसिटी या फिर सॉफ्टनिंग पॉइंट। क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन के लिए? सो, इसमें हमारा आंसर जो रहेगा वो सॉफ्टनिंग पॉइंट रहेगा। यहाँ पे सॉफ्टनिंग पॉइंट तो नहीं दिया है, ऑप्शन गलत है, लेकिन हिंदी में बिल्कुल सही दिया गया है। सॉफ्टनिंग पॉइंट टेस्ट जो होता है उसमें आप अपरेटस यूज करेंगे, रिंग एंड वोल अपरेटस, तो ये सॉफ्टनिंग पॉइंट में यूज होते हैं। ऑप्शन डी हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन के लिए। ये भी कॉमन क्वेश्चन है, हम जो वैसे सारे क्वेश्चन जो है इनको यूज कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं, जितने भी हमारे एक्सपेक्ट। कोई ऐसा क्वेश्चन है जो कि रिपीट नहीं हो रहा है, बाकी क्वेश्चन ऑलमोस्ट जो है वो हमने कई बार अपने वीडियो में आपको करवाए हुए हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा था, constant head permeameter is use to determine the permeability of. Constant head permeameter एक टेस्ट होता है जिसको आप यूज करते हैं ताकि आप डिटरमाइन कर सके परमेएबिलिटी ऑफ डैश सॉइल, किस सॉइल की। यहाँ पे कांस्टेंट दिया गया है, हमारे पास एक फाइन हेड भी होता है तो उसको फाइन सैंड के लिए किया जाता है, तो ये कांस्टेंट फॉर कोर्स ग्रेन के लिए किया जाएगा। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, IS code of practice for pre stress concrete. Pre stress concrete के लिए कौन सा IS code जो होता है वो यूज होता है, किस IS code में आता है? तो ये इस IS code में आपको प्री स्ट्रेस कंक्रीट के बारे में जानकारी जो है वो मिल जाएगी। नेक्स्ट देखिए, specific gravity of pure tar is is in the range of. Pure tar जो होता है उसकी जो स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है वो कितनी होती है? कॉमन क्वेश्चन है क्योंकि टार जो होता है यहाँ से आपके बहुत ही क्वेश्चन बनते हैं। स्पेसिफिक ग्रेविटी जैसे कि बिचुमन की भी होती है कुछ ना कुछ, तो बिचुमन की तो ये होती है यहाँ पे वन पॉइंट जीरो टू होती है पॉइंट, ये बिचुमन की होती है, ये आपको याद रखना। ये टार की होती है एक पॉइंट दस से एक पॉइंट पच्चीस होती है टार की होती है। यहाँ पर कुछ और पॉइंट्स की मैं आपको बता बता दूँ, जैसे कि जो हमारे पास चूना होता है, लाइम जो होता है उसकी तीन पॉइंट चालीस ये स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, the total count of bacteria in potable water should not exceed. Total count of bacteria in potable, जो पीने वाला पानी होता है वो कितनी वैल्यू से एक्सीड नहीं करना चाहिए।
तो जो पोर्टेबल पानी होता है, वाटर होता है, यहाँ पर बहुत से पॉइंट्स आपको पता होने ज़रूरी है। जैसे कि आप यहाँ पर टेम्परेचर की बात करेंगे, टेम्परेचर जो होता है चार से लेकर दस डिग्री सेल्सियस होता है पोर्टेबल वाटर का। पीएच वैल्यू की बात करेंगे तो छः पॉइंट पाँच से लेकर आठ पॉइंट पाँच होता है। उसके बाद हार्डनेस जो होती है उसकी अगर आप बात करेंगे तो हंड्रेड एम जी पर लीटर होता है। क्लोराइड जो होता है उसकी बात करेंगे तो दो सौ एम जी पर लीटर होता है। ये पॉइंट जो आपको पता होने चाहिए। मैग्नीस मैग्नीशियम जो होता है उसके बारे में पता होना चाहिए, तो वो डेढ़ सौ मिलीग्राम पर लीटर होता है। जिंक जो होता है उसकी अगर आप बात करेंगे तो वो पाँच मिलीग्राम पर लीटर होता है। अब यहाँ पे पूछा गया है कि भाई टोटल काउंट ऑफ बैक्टीरिया जो होता है वो कितने होते हैं, तो टोटल काउंट ऑफ बैक्टीरिया जो होते हैं वो टेन होते हैं सीसी। सीसी का मीनिंग होता है कि क्यूबिक सेंटीमीटर, सेंटीमीटर क्यूब, इस तरह से centimetre cube, ten centimetre cube. CC का मीनिंग यही होता है। इतने जो होते हैं वो एक्सेप्टेबल होते हैं, इससे ज़्यादा एक्सेप्टेबल नहीं होते हैं। ई कोली जो होता है ये एक होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, the capacity of doing work by an skilled labour in the form of quantity per day is known as. Capacity of doing work by a an skilled labour, किसी भी अच्छी लेबर के द्वारा जो भाई जिसको सब सब कुछ पता है उसके द्वारा capacity of doing work in the form of quantity per day, quantity की फॉर्म में एक दिन में, में जो काम किया जा रहा है उसको हम किस नाम से जानते हैं? उसको हम आउटटर्न के नाम से जानते हैं कि भाई एक लेबर जो होता है एक दिन में कितना काम करता है या फिर मशीन कितना स्क्वायर मीटर काम करता है ब्रिक्स का, तो ये चीज़ यहाँ पे पूछी गई तो उसको आउटटर्न ही बोला जाता है। ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में कई बार पूछा गया लेकिन आउटटर्न से पूछा गया है। अगला देखिए, the basic form of trusses is a, basic form of a truss is, क्या होती है बेसिक फॉर्म जो होती है ट्रसेस की? तो बेसिक फॉर्म जो होती है ट्रस की वो क्या होती है? ट्रायंगल होती है, त्रिकोण की होती है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, the slope of the road pavement in the longitudinal direction, rise and fall का जो रेशियो होता है उसकी लेंथ के अलोंग, ये हमने हाईवे इंजीनियरिंग जब हम शुरू कर रहे थे वहाँ पे मैंने आपको बताया था उसकी लेंथ के अलोंग, तो उसको हम ग्रेडियंट बोलते हैं, ग्रेडियंट के नाम से हम उसको जानते हैं, बोला था हमने, कई स्टूडेंट को पता होगा। सो ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्या बोल रहा है, deformation of the shape of brick caused by the rain water falling on the hot brick is known as.
जब भी आपकी जो ब्रिक होती है वो गर्म होती है, उस पर जो पानी पड़ता है उस वजह से उसकी शेप जो होती है ब्रिक की वो थोड़ी बहुत टूट जाती है, उसको आप किस नाम से जानते हैं? इस नाम से जानते हैं चफ। ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। Outer projection projecting end of a tread is known as. Outer projecting edge जो होती है ट्रेड की इज टर्म एज, उसको हम आप किस नाम से जानते हैं? आउटर प्रोजेक्शन जो होती है एज ऑफ ट्रेड जो होता है उसको नोजिंग के नाम से जानते हैं, नोजिंग के नाम से हम उसको जानते हैं। नेक्स्ट वन देखिए, the ratio of the daily BOD load applied to the aerated system in gram to the total micro volume in the system in gram is term as. उसको हम किस नाम से जानते हैं? उसको आप एफ एम रेशो के नाम से जानते हैं, एफ एम रेशो के नाम से हम उसको जानते हैं। अगले देखिए, aeration of water is done for the removal of. तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? एरेशन ऑफ वाटर जो होता है वो किया जाता है ताकि जो घुली हुई गैसेस होती है उनको रिमूव किया जा सके। ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला देखिए, the total depth of RCC slab is govern by. Total depth of RCC slab is govern by, यानी कि कंट्रोल की जा की जाती है बाय किसके द्वारा? तो वो की जाती है serviceability requirement of the deflection, इसके द्वारा कंट्रोल की जाती है। ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट देखिए, the phenomena of ranking out of joints to fill the mortar to project joints from adverse effect of atmospheric is known as. तो उसको आप पॉइंटिंग के नाम से जानते हैं। ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, arrangement made to prevent entry of water at the site of pier construction is known as. Arrangement made to prevent entry of water at the site of pier construction is known as coffer dam. ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, तो कई बार एग्जाम में ये पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, hold fast iron strap bent in the form of which of the following English capital letter at their ends. Hold fast जो आप यूज करते हैं डोर जो होते हैं उनको होल्ड करने के लिए उनका जो शेप होती है किस तरह की शेप होती है, तो ये हम क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। वो जेड आकार की होती है। जेड आकार यहाँ पे थोड़ा सा दो लिखा हुआ है लेकिन जेड आकार की होती है वो इंग्लिश के लेटर की। तो इसका जो साइज होता है वो thirty by five M M का होता है, thirty by five M M.
अगला क्या बोल रहा है, in an open channel a moving wave front which brings about an abrupt change in depth of the flow is known as. Abrupt change in depth of flow, उसको आप सर्ज के नाम से जानते हैं, सर्ज के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि hydrographic survey deals with the mapping of. Hydrographic survey जो होता है वो डील्स करता है with the mapping of large water body. Hydro पानी से रिलेट करता है, ये ट्रिक मैंने आपको बताई हुई है। अगला देखिए, a foundation is considered to be shallow. कोई एक फाउंडेशन है जिसको आप शैलो मान के चल रहे हैं, इफ़ उसकी जो गहराई होती है वो डैश होती है, उसकी गहराई जो होती है बराबर या फिर लेस देन होती है उसकी चौड़ाई से, तब आप उसको शैलो मानेंगे। अगला देखिए, the foundation which support a large number of footing of load of a single unit and cover the whole loaded area is called, उसको आप राफ्ट फाउंडेशन के नाम से जानते हैं। आपकी सॉइल जो होती है उसके बाद बेरिंग कैपेसिटी नहीं होती है तो आप राफ्ट फाउंडेशन को ही यूज करते हैं। नेक्स्ट देखिए, the swelling nature of black cotton soil is primarily due to the presence of. भाई स्वेलिंग नेचर जो होता है ब्लैक कॉटन सॉइल का वो primarily due to presence of क्या प्रेजेंट होता है सबसे पहले तो वो मोंटमोरिलोनाइट प्रेजेंट होता है, उसकी वजह से ही आपको देखने को मिलता है। अगला लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, unit of measurement per quintal for the following. Per quintal जो होता है किसके लिए यूनिट ऑफ मेजरमेंट होता है? पर क्विंटल की अगर आप बात करेंगे तो वो mild steel reinforcement of RCC work के लिए पर क्विंटल मेजरमेंट होता है। ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।